अस्ताम लेकूम वेलकम टू एनदो लोग कराची के एपिशोड का सुछला जारी है और आज हम जा रहे हैं गुडानी दुनिया का तीसरा बड़ा शिफ रखने जाए आपको जिसे जाजों का कब्रस्तान भी का जाता है वहां पर एक प्रिमिक पॉइंट है तो देखाएंगे तकरीबन 40 km नौर्थ वेस्ट पे है और रस्ते में हब चोकी आती है अब नदी आती है तो इसमें पर देख रहे हैं रोड यह हब हाईवे है अब यहां सब निकलेंगे और फिर आपको दिखाएंगे रोड किस तरह का है तक रिविन ह्ते कपाने जब गया है तक रुश दोग कि पाल कि उनक पर ळाग पने को ब्रट दो का है झाल झाल इस वोगत हम हब लेशनल हाईवे पे सफर कर रहे हैं और मेरे लेफ्ट राइड पे आपको बसे नजर आ रही होगी ये यूसफ गोर्ट का बस परमिजल है और यहां से आपको पूरे बलचस्तान के लिए अकवाइटा के लिए गवादर के लिए बसे मिलेंगी झाल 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 यहां से बलचस्तान शूरू हो चोक है और हब नदी जो दर्याय हब इसकी उपर हम सफर कर रहे हैं राइड शैट पे जो अलाका यहां पर अब डेम्भी है अभी यहां से फौरन हम बलचस्तान में दाखिल हो जाएंगे बावे बलचस्तान से उसके बाद के बाद जसक्त राता है उसे कहते हैं हब सिटी कियनि भी कहनी भै यहां से एक केले ले रहे हैं यह लगा है कि अफ De Limies gdzie लें हैं इब इसाट इड़ जर जा है धृश मिलें हैं और वर्चशने गोलेश हैं हैं विध्यू हैं पर यहाँ हैं दो तर जर जूण किधने लिये दो जर तर जबुड़ाय neighborhood किछे हैं और जाला है कर दो एक जा खब को साइब एक भाइब एक जाओ एक जाओंग कि अचार एक जाओंग जाओंग एक फड़ जाओंग किल एक जाओंग कि एक लुछ जा है झाल झाल इस वकर तक गरीबन 32 किलिमेटर के फासला हम तैय कर चुके हैं और अभी हम नैश्टल हाईवे को छोड़ के लेफ्ट साइब टरन करेंगे और ये रस्ता सीधा जा रहा है गुडानी सी साइड पे और वहाँ पर बीच भी है और शिप ब्रेकिंग यार्ड भी है बीच भी है कि यह रखता तो अधार सा कच्चा है कच्चा तो नहीं है एक ट्रास्पोर्ट की वेसे टूट नहीं है लेकिन बाइक के लिए कुई इतना इशू नहीं है हम बहुत आसानी से आ रहे हैं यह एक चौक है जहां से आपको डाइवर्जन मिलीगी राइट साइड पर हमें जाना है क्योंकि राइट साइड पर पिकनिक पॉइंट है और बीच भी है क्योंकि लेट साइड पर आप जाए तो गुडानी शिप ब्रिक याड आपको मिलेगा अभी हम जा रहे हैं सीधा पिकनिक पॉइंट पे आपको दिखाते हैं यहां का बीच बहुत पॉप्सुरत है और साथ आप इजाए करें और मुझे दें अजाज़त अला आपिस